उर्वशी रौतेला अपने फैशन को लेकर एक्स्परिमेंट करने का कोई मौका नहीं छोड़ती है। कांस फिल्म फेस्टिवल में उर्वशी रौतेला खूब एंजोई कर रही है। फैशन के साथ खेल रही है। अब उनका नया लुक सामने आया है। क्रोकोडाइल नेकलिस, ब्लू लिप्स्टिक के बाद, अब पंखो वाला ड्रेस। ये पहन कर उर्वशी ने कातिलाना पोस दिया है, लेकिन उन पर लग रहा है कौपी का इलजाम। जी हाँ, देखिए डीप नेक के साथ ग्रीन पंखो वाले ड्रेस में उर्वशी बला की खूपसूरत तो जरूर दिख रही है। इस लुक के लिए उनकी तारीफ तो जरूर हो रही है, लेकिन उन्हें ट्रोल भी किया जा रहा है, उन्हें तोता कहा जा रहा है। वेल बता दे कि उर्वशी कांज में जब से पहुची है, रेड कार्पेट पर अपना जलवा बिखेरती नजर आ रही है। कभी औरेंज कलर के रैफल्ड गाउन में वाक किया, तो कभी ओफ शोल्डर क्रीम और ब्लू ग्राउन पहना है उर्वशी ने। इसी के साथ उनके ब्लू लिप्स्टिक के भी काफी चर्चा हो रही थी। इसके अलावा भी उर्वशी के कई लुक सामने आये हैं, जिसमें उन्होंने फोटो शूट करवाया था। हर लुक के साथ उर्वशी गौसिप का नया टॉपिक रही है और सबसे मज़ेदार बात तो ये है कि यही सेम ड्रेस एक रश्यन अक्टरस ने कांज की रेट कारपेट पर पहना था। उपनिंग डे पर वो भी इसी साल यू कह लिजे कि उर्वशी ने इस रश्यन अक्टरस का कॉपी किया या सेम ड्रेस पहन कर आ गई है। विल आपको उर्वशी का ये लुक कैसा लगा? कांज में उर्वशी का सबसे बेस्ट आउटफिट आपको कौन सा लगा? नीचे कमेंस करके ज़रूर बताइए और देखते रही है बॉलिवड नाओ